वेल नमस्कार दोस्तों, मैं नवीन आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल पे। दोस्तों आज की जो वीडियो बहुत बेहतरीन वीडियो है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि fashion designer के बारे में, fashion designer क्या होता है, क्या उसका काम होता है और उसके लिए कितनी क्वालिफिकेशन चाहिए होती है दोस्तों। तो दोस्तों आज इसके बारे में पूरी डिटेल में आज बात होगी, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। दोस्तों आपने देखा होगा कि आज की डेट में बहुत सारे लोग जो है फैशन करते हैं, हर कोई अलग दिखना चाहता है, नए नए कपड़े, कुछ अलग तरह के अलग अलग डिज़ाइन के कपड़े लोग पहनते हैं, कुछ हटकर पहनने की कोशिश करते रहते हैं। तो दोस्तों आपने देखा होगा ये सारा काम करते हैं जो होते हैं fashion designer, जो कि हमारे लिए अलग अलग तरीके के डिज़ाइन तैयार करते रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब आपको समझ आ गया होगा ये जो डिज़ाइन का काम होता है ये सारा होता है fashion designer का। ठीक है दोस्तों, उसको fashion designer कहते हैं। आगे हम बात करते हैं दोस्तों कि fashion designer का काम क्या होता है, इसके बारे में पहले जान लेते हैं। fashion designer का जो काम होता है दोस्तों, fashion designer का जो काम है वो एक डिजाइनिंग तक ही सीमित नहीं रहता। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं जो fashion designer होता है उसका काम एक डिज़ाइन, कपड़े को डिज़ाइन करने तक सीमित नहीं रहता है, बल्कि उसको बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना होता है। जी हाँ दोस्तों, उसको ध्यान रखना पड़ता है कि अभी जो लेटेस्ट में, अभी लेटेस्ट में कौन से डिज़ाइन जो है अभी ट्रेंड में, ग्लोबली कौन से डिज़ाइन अभी ट्रेंडिंग में है, इस चीज़ का भी उसे ध्यान रखना पड़ता है। साथ में कपड़ों की सिलाई के बारे में उसको नॉलेज होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, उसको पूरी समझ होनी चाहिए कपड़े के बारे में। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक कि fashion designer का काम होता है कि अगर किसी क्लाइंट ने उनको बताया कि मेरे को इस तरह का जो होता है, इस तरह का डिज़ाइन मेरे को चाहिए, तो उनको उनके हिसाब से डिज़ाइन करना पड़ता है। साथ में जब तक वो डिज़ाइन पूरा कंप्लीट नहीं होता तब तक उस पर fashion designer का काम होता है उसको कंप्लीट करना और साथ में उसका कुछ अच्छा रिजल्ट पाना। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया fashion designer का काम। आगे हम बात करते हैं दोस्तों, जो fashion designer होते हैं उनकी जो स्किल्स होती हैं। ठीक है दोस्तों, आज की डेट में आपने देखा होगा दोस्तों कि हर कोई जो जितने भी हमारे यंगस्टर हैं, हर कोई जो है फैशन के जो होते हैं दीवाने, fashion designer की ओर आकर्षित हो रहे हैं। हर कोई fashion designer बनना चाहता है। पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसके लिए आपको जितना ये आपको ग्लैमरस लगता है उतना ये है नहीं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इसके लिए आपको होना पड़ता है बिल्कुल अलग, आपकी सोच बिल्कुल अलग होनी चाहिए दोस्तों।
ठीक है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो fashion designer होता है उसका दिमाग कुछ बहुत अलग होता है, वो कुछ अलग तरीके के सोच रखता है। जो अगर मार्केट में उसने कोई भी डिज़ाइन देखा तो उसके माइंड में ये चलेगा कि यार ये जो डिज़ाइन बनाया हुआ है इसके ऊपर कुछ अलग कैसे किया जाए। जी हाँ दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं कि ये जितना आपको आसान लगता है उसके लिए आपको बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ती है। साथ में आपको कपड़े की नॉलेज होनी भी बहुत ज़रूरी होती है। कपड़े की नॉलेज होती है, आपकी सिलाई के बारे में नॉलेज होती है। साथ में क्या होता है दोस्तों कि जब कोई fashion designer का काम करता है तो उसको एक डिज़ाइनिंग तक ही सीमित नहीं रखा जाता, उसको सिलाई से लेकर कपड़े की कटाई से लेकर हर चीज़ के बारे में पूरा ट्रेंड किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, उसको हर चीज़ के बारे में बताया जाता है कि कपड़े के बारे में हर चीज़ उसको समझाई जाती है। जब आपको पूरी नॉलेज होगी तभी जाके आप कोई भी डिजाइन डिजाइन कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, और मैं आपको बता दूं कि अगर आप कोई भी डिजाइन करते हो तो सबसे पहले वो कागज़ पे आपको तैयार करना पड़ता है, उसके बाद वो कपड़े पे उतारा जाता है। जी हाँ दोस्तों, आगे हम बात करते हैं कि इसमें क्वालिफिकेशन कितनी चाहिए होती है। बहुत सारे लोगों के माइंड में ये डाउट रहता है कि यार जो fashion designer होते हैं पता नहीं उसके लिए कितना पढ़ना पड़ता है, कितनी पढ़ाई करनी पड़ती है, कितनी एजुकेशन की ज़रूरत होती है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अगर आप एक fashion designer बनना चाहते हैं, अगर आप में एक क्षमता है, अगर आप कपड़े के बारे में नॉलेज रखते हो तो आप एक fashion designer आराम से बन सकते हो। आप टेंथ ट्वेल्थ के बाद भी एक fashion designer बन सकते हैं। उसके लिए आपको एक शॉर्ट टर्म कोर्स कर सकते हो जो कि तीन महीने से लेकर और एक साल तक का होता है। जो डिप्लोमा कोर्स होता है वो होता है आपका एक साल से लेकर और चार साल तक का। जी हाँ दोस्तों, तो मैंने आपको इसके बारे में बता दिया दोस्तों कि इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए होती है, आपको क्या fashion designer का काम होता है। ठीक है दोस्तों, आगे हम बात करते हैं कि इसमें स्कोप कितना है। जी हाँ, अगर आप एक fashion designer का काम करते हो दोस्तों तो उसमें स्कोप कितना है, क्या क्या आपको कितना पैसा मिलेगा, कितने मतलब कितना तक पैसा आप कमा सकते हो। तो चलिए इसके बारे में मैं आपको पूरे डिटेल में बता देता हूं दोस्तों। और मैं आपको एक रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों, अगर इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों, और अपना कमेंट में जरूर लिखना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आपको इसमें कितना पैसा मिल सकता है। अगर आप एक fashion designer का कोर्स कर लेते हैं दोस्तों तो उसमें आपको कितना पैसा मिल सकता है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, तो स्टार्टिंग में जब आप जब भी आप ट्रेनिंग पे होते हो दोस्तों, ट्रेनिंग बेस में नॉर्मल जब होते हो तो उसमें क्या होता है, पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार के बीच में आपको नॉर्मल सैलरी मिलती है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप किसी के अंडर काम करते हो।
उसके बाद अगर आप पूरा काम सीख लेते हो, पूरे डिज़ाइनिंग वगैरह, या आप कुछ क्रिएटिव करना सीख गए दोस्तों, तो उसमें आपको क्या होता है कि आप किसी बड़ी कंपनी, जो कपड़े की कंपनियां होती हैं, उनके साथ आप कांटेक्ट कर सकते हो और वहाँ पे आप जो है चालीस पचास हज़ार से ऊपर आप सैलरी ले सकते हो आराम से। अगर आपके अंदर इतनी क्षमता है, आप कपड़े के बारे में नॉलेज रखते हो, सिलाई की बारीकियां आप अच्छे से जानते हो, मतलब टोटली आपको नॉलेज बहुत अच्छी है कपड़े के बारे में, फैब्रिक के बारे में, हर चीज़ की नॉलेज आपकी अच्छी है, कुछ क्रिएटिव आप कर सकते हो दोस्तों, तो आप किसी कंपनी में आप कांटेक्ट करके वहाँ पे आप चालीस पचास हज़ार से ऊपर आप लाखों में कमा सकते हैं। और अगर आप अपना भी कुछ करना चाहते हो, अगर आपने fashion designer का काम किया हुआ, आपको एक अच्छे डिज़ाइन तैयार करने आते हैं दोस्तों, तो आप अपने डिज़ाइन जो है बना के, कोई भी बना के आप ऑनलाइन के माध्यम से उसको आगे सेल कर सकते हैं और उसमें लाखों कमा सकते हैं। अपना बुटीक वगैरह खोल के जो होते हैं अपने डिज़ाइन आप खुद अलग से बेच सकते हैं। और ऑनलाइन के थ्रू आपका ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होता है दोस्तों, तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से आप कुछ बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं, लाखों के हिसाब से पैसे कमा सकते हैं। वो आप अच्छी तरह से जानते हो कि आप अपना बिजनेस कोई करते हो तो उसमें आपको कितना बेनिफिट होता है। ठीक है दोस्तों, तो इसके बारे में मैंने आपको बता दिया दोस्तों। अब आगे बात आती है कि हम fashion designer का कोर्स कहाँ से करें। ठीक है दोस्तों, तो मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन पे ये जो दिखा रहा हूँ, कुछ एक इंस्टीट्यूट मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों, ये इंस्टीट्यूट है जहाँ से आप fashion designer का कोर्स कर सकते हो। यहाँ पे आप कांटेक्ट करके fashion designer का कोर्स आप कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, ये कुछ एक यहाँ पे स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे, ये है यहाँ पे जितने भी इंस्टीट्यूट है, कुछ एक मैंने इंस्टीट्यूट यहाँ पे आपको बता दिए हैं दोस्तों, तो आप यहाँ पे कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। मैंने आपको बता दिया कि फैशन डिजाइनिंग क्या होता है, बहुत सारे लोगों के जो मन में डाउट होता है। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगता है तो अपने कमेंट में जरूर लिखना दोस्तों, और आगे आप किस तरह की वीडियो चाहते हो कमेंट में वो भी मेंशन जरूर करना। बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।